हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में डीजीटी ने न्यू नोटिस जारी किया है। जो भी कैंडिडेट मैं पहले ही बताया था, ITI CBT की न्यू एग्जाम लिस्ट जारी हो चुकी है। यदि आपका सेशन 2017, 18, 19, 20 से है तो। और डीजीटी की तरफ से एक मेल भी आया हुआ है कॉलेज के ईमेल पे, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। और ये कैंडिडेट वो कैंडिडेट जिनका 27 जनवरी से दोबारा एग्जाम होने वाला है और इनका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। और ऐसे कैंडिडेट आप लोग अभी फ़िलहाल में प्रेजेंट में जाकर अभी तुरंत जाकर चेक करिए कि आपका भी एग्ज़ाम कहीं 27 तारीख से दोबारा तो चालू नहीं हो रहा है। यदि आप एग्ज़ाम दे चुके हैं, यदि आप चेक नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आपका 27 तारीख के बाद किसी भी डेट में, 27 जनवरी के बाद किसी भी डेट में अगर आपका एग्ज़ाम होता है और आपने पहले एग्ज़ाम दे चुके हैं तो आपका हो सकता है एबसेंट आ जाए। क्योंकि पहले ऐसे कई बार हो चुका है, क्योंकि 2017 सेशन में मेरा ही एक कैंडिडेट जिसका एबसेंट लग गया था और हुआ क्या था कि उसको भी ये हुआ था कि वो उसका एग्ज़ाम दे दिया था, दे कर आने के बाद दोबारा भी उसका एग्ज़ाम डेट फिर से आ गया था। वही सेम हाल इस बार भी हुआ है। और और लगभग लगभग ये पंद्रह हज़ार से अधिक कैंडिडेटों के साथ ऐसा हुआ है, ठीक है। तो ये आ, कम अमाउंट नहीं है, पंद्रह हज़ार लड़कों को दोबारा सीबीटी एग्ज़ाम देना पड़ेगा। चलिए हम दिखाते हैं, आप लोगों को लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा और जिन कैंडिडेट का एग्ज़ाम जारी किया गया उनका भी लिस्ट में चेक करवा रहा हूँ। देखिए, जैसा कि आप लोगों को पता था कि सिक्स फेज में आप लोगों का एग्ज़ाम हो रहा था और दो फरवरी तक आप लोगों का एग्ज़ाम गया हुआ था। तो देखिए इकतीस जनवरी तक तो एग्ज़ाम हो गया, फिर इकतीस जनवरी के बाद एक एक फरवरी, फिर दो फरवरी, ठीक है, यहाँ तक आप लोगों का पूरा सिक्स फेज का एग्ज़ाम ख़त्म हो जा रहा है। लेकिन सी बी टी टू का एग्ज़ाम फिर से जो हो रहा था, सी बी टी एग्ज़ाम फिर से दोबारा जो होने वाला है वो सत्ताईस जनवरी से फिर रीशेड्यूल कर दिया गया है। ऐसे कैंडिडेट जो एग्ज़ाम देकर आए थे उनके लिए है ये। तो सत्ताईस जनवरी से फिर से स्टार्ट कर दिया है, जो कि सीबीटी एग्ज़ाम देना है ऐसे कैंडिडेट, ठीक है। तो आप लोग अपना नाम देख लीजिएगा सत्ताईस जनवरी वाले में, और अट्ठाईस जनवरी का भी यहाँ पे लिस्ट जारी हुआ है, आगे भी जारी है कितने तारीख तक, लगभग यहाँ पे पंद्रह हज़ार जो कैंडिडेट हैं यहाँ पे, जो कि फर्स्ट ईयर वालों के लिए भी है और सेकेंड ईयर वालों के लिए भी। तो यहाँ पे लगभग लगभग ये लिस्ट में अगर आप लोग चेक कर सकना चाहते हैं तो चेक कर लेंगे। मैं टेलीग्राम पे ये पीडीएफ डाल दूंगा, जिससे कि आप अपना नाम में लिस्ट चेक करते सकते हैं। या दूसरा तरीका है, आप दूसरे तरीके से भी चेक कर सकते हैं। चलिए मैं उन कैंडिडेट को पहले दिखा दे रहा हूँ जिनका सीबीटी एग्ज़ाम सात जनवरी को हो चुका था, फिर उनको भी मापअप राउंड में कर दिया गया है सत्ताईस जनवरी को सीबीटी एग्ज़ाम। देखिए ये वो कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन का 6 जनवरी 2022 को हुआ था, ठीक है। लेकिन फिर भी इनका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की फिर से री एग्जाम हो गया है सत्ताईस जनवरी 2022 तक, ठीक है। और वर्कशॉप कैलकुलेशन का भी फिर से री एग्जाम दे दे दिया है सत्ताईस जनवरी 2022 तक। हालांकि ये छः जनवरी को अपना एग्ज़ाम देकर आए थे। ऐसे ही अन्य कैंडिडेट भी हैं जिनका फिर से रीशेड्यूल किया गया है, जहाँ पर मैं उनका स्क्रीनशॉट भी दिखा देना चाहता हूँ, भेजे थे वो।
और ऐसे में आपको करना क्या चाहिए, देखिए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की सात जनवरी 2022 को एग्जाम था, फिर वर्कशॉप कैलकुलेशन का भी सात जनवरी 2022 को एग्जाम था, ठीक है, दोनों दिन। फिर इनका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन को 28 जनवरी 2022 को रिशेड्यूल कर दिया गया है। तो आप भी अपना चेक कर लीजिएगा। चेक कैसे करेंगे, चेक करने के लिए आपको official website N C V T M I S portal पे जाना होगा, ठीक है। N C V T M I S portal पे जाकर आप यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोफाइल पे जाइएगा और ट्रेनिंग प्रोफाइल में जाने के बाद आपको क्या करना है, ट्रेनिंग प्रोफाइल पे क्लिक करना है और अपना यहाँ पे registration number, father number, father name, registration number, father name, date of birth और यहाँ पे अपना इमेज कैप्चा जो दिया है चौरानवे सत्तर और सबमिट पे क्लिक करना है। दो चार बार ये करिएगा और आपको वहाँ पे एडमिट कार्ड वाले सेक्शन पे सीबीटी एग्ज़ाम एलिजिबिलिटी चेक करना है और आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने का प्रोसेस मैं बता दिया हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा एडमिट कार्ड को कैसे, तो वैसे आप लोग दोबारा चेक कर लीजिएगा। यदि आपका होगा तो आपको एग्ज़ाम ज़रूर जाकर दीजिए, क्योंकि देखिए आपने एक बार तो एग्ज़ाम दे दिया, लेकिन आपको लगता है या आपके टीचर बोल रहे होंगे, ऐसे कई कैंडिडेट के साथ भी हो चुका है, क्योंकि वो हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज भी किए थे कि सर मेरा भी ऐसी ही प्रॉब्लम है, तो आप भी प्लीज़ चेक करिएगा, क्योंकि आपके टीचर मना करेंगे, मना करने के बावजूद भी यदि आपका एग्ज़ाम दिखा रहा है दोबारा तो आप लोग ज़रूर देने जाइए, क्योंकि अगर दोबारा एग्ज़ाम शो कर रहा है तो आपका दोबारा एग्ज़ाम होगा, अदरवाइज़ आपका एब्सेंट हो जाएगा और आप बैक ले लेंगे, बैक एग्ज़ाम फिर से देना पड़ जाएगा। और अभी तक उसका सही भी नहीं हुआ है जो कैंडिडेट 2017 में ऐसा हुआ था। तो मैं नहीं कहूँगा आप लोग अपना एग्ज़ाम छोड़िएगा। देखिए यहाँ पे कम बहुत सारे कैंडिडेट का कमेंट भी आया था, कुछ कैंडिडेट का अटेंडेंस नहीं होने की वजह से हो गया है। जैसे ये बोल रहे हैं आईटीआई की दुनिया वाले बोल रहे हैं हाँ सर मेरा भी यही आया था, यानी कि ये डाटाबेस गड़बड़ होने के कारण ITI CBT री एग्ज़ाम जो दिया गया है, बहुत से कैंडिडेट का ऐसा है। तो मैं एक वीडियो में बताया था, तो ऐसे बहुत से कैंडिडेट थे जो बोल रहे थे मेरा भी प्रॉब्लम है, हाँ सर मेरा भी प्रॉब्लम है, दोबारा एग्ज़ाम के लिए शो कर रहा है। तो आप भी चेक करिएगा, दो दिन पहले का भी है, क्योंकि मैं एक दिन पहले इन्फॉर्म कर दिया था, दो दिन पहले, कि आप लोगों को दोबारा एग्ज़ाम देना पड़ सकता है। और ऐसे कैंडिडेट बहुत से कमेंट किए थे। अब ये देखिए सर मेरा भी आया है कॉलेज में, क्या बोला तुमको, तो बहुत से कैंडिडेट बोल रहे हैं कि दोबारा एग्ज़ाम देने से मना कर रहे हैं। देखिए लक्ष्मण गेमिंग बोल रहे हैं सर मैंने प्रिंसिपल से पूछा था कि एग्ज़ाम देने नहीं पड़ेगा बोला था, अब क्या करूं, तो वो एग्ज़ाम नहीं बोला था कि एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा, तो मैं कहा था आपका शो कर रहा है, तो वो बोले थे हाँ सत्ताईस को, ठीक है, तो इनका सत्ताईस को है, तो छब्बीस तक मैं बोला था कि अगर सही हो जाए तो ठीक है, वरना एग्ज़ाम देने दीजिएगा, ठीक है। एग्ज़ाम अब देखिए वो क्या बोल रहे थे, एग्ज़ाम सेंटर बहुत दूर है, जाने में एक दिन लग जाता है, क्या करूं समझ नहीं आ रहा है, दिमाग ख़राब हो रहा है, ठीक है। तो आपका भी अपना देख लीजिएगा, सत्ताईस जनवरी से कहीं आपका भी तो शो नहीं हो रहा है, अगर होगा तो आप लोग तुरंत जाइए, क्योंकि आज सत्ताईस जनवरी है और कोई भी कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए आपके प्रिंसिपल सर बोल रहे हैं तो ऐसा नहीं है वो सही करवा लेंगे। अगर आपका एग्ज़ाम आपका एबसेंट एक बार लग गया ना तो फिर आपको मतलब बहुत परेशान होना पड़ेगा सही करवाने के लिए। इसलिए अभी टाइम है, आप एग्ज़ाम देकर सही कर सकते हैं। ऐसा आ, सब गड़बड़ हो जाता है, डीजीटी ने गड़बड़ कर दिया है तो क्या होगा आप बताइए। आपके पास प्रेजेंट में कोई सोल्यूशन नहीं है, अभी प्रेजेंट में आप जाइए अपना एग्ज़ाम दीजिए। All the best for your exam. और आप भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि आपका भी ऐसा शो हो रहा होगा। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। ऐसे ही आईटीआई की अपडेट पाने के लिए यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप भी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।